नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. मुंबई में होने वाली इंडिया गठबंधन की तीसरी बैठक से पहले ऐसा लगता है जैसे नरेंद्र मोदी सरकार बुरी तरीके से तिलमिलाई हुई है, हिली हुई है और एक से एक फैसले ले रही है, ऐसे ऐसे फैसले जिसके बारे में नौ साल से, बल्कि साढ़े नौ साल से उसे होश नहीं था, उसे महंगाई की चिंता नहीं थी, उसे बेरोजगारी की चिंता नहीं थी। तो अपॉइंटमेंट लेटर भी बांटे जा रहे हैं, गैस सिलेंडर की कीमत भी अचानक से दो सौ रुपए कम की जा रही है। ममता बनर्जी ने मजा ले लिया, बस दो बैठक में ये हाल, तीसरी बैठक के बाद क्या होगा? तो तीसरी बैठक से पहले भी बहुत कुछ हुआ। पहले यह हुआ कि राहुल गांधी पहुंचे बंगलुरु, कर्नाटक, और वहां एक योजना की शुरुआत की जिसमें हर महिला के खाते में दो दो हजार रुपए तत्काल प्रभाव से दिए जाएंगे। ये योजना शुरू हो गई है। इसके जवाब में भोपाल में एक नाटक हुआ और वो नाटक शिवराज सिंह चौहान ने किया, जो अपने आप को मामा कहते हैं। तो मामा ने अपनी बहनों को झुंझुना थमाया है। वो झुंझुना क्या है? कुछ ही दिन पहले उन्होंने कहा था कि लाडली बहन योजना के तहत जो है वो 10 सितंबर से साढ़े बारह सौ रुपए हर महीने दिए जाएंगे। उसकी ढाई सौ रुपए वाली पहली किस्त, जरा सोचिए और होशियारी समझिए कि ढाई सौ रुपए की पहली किस्त जारी की, अभी ज्यादा दिन पुरानी बात नहीं है, चार पांच दिन पुरानी बात, कि ढाई सौ रुपए की पहली किस्त जारी की और कहा कि देखो मैं बटन दबा रहा हूं, यह ढाई सौ रुपया तुम्हारे पास गया और तुम्हारा जो मामा है या तुम्हारा जो भैया है, बच्चों का मामा और बहनों का भैया, वो भैया जो है वो ढाई सौ रुपए में बहनों का विश्वास खरीदने आया है, तो अपने अपने विश्वास हमारे पास गिरवी रख दो। खैर, झूठ देखिए, शिवराज सिंह चौहान का झूठ, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का झूठ, भाजपा का झूठ। झूठ ये कि उसी घोषणा के दौरान शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि 10 सितंबर से बचा हुआ जो साढ़े बारह सौ रुपए की योजना का ढाई सौ रुपए तो अभी दे रहा हूं और बचा हुआ एक हजार रुपया जो है वो 10 सितंबर को तुम्हारे खाते में पहुंच जाएगा। अब जो लिफाफा खोला है, ट्विटर पर जो एक फुलझड़ी छोड़ी है शिवराज सिंह चौहान ने, उसमें यह कहा है कि नहीं, सितंबर से नहीं अक्टूबर से दूंगा। मतलब चुनाव की आचार संहिता लगने के बाद उनको भी पता है ना कुछ लेना है ना कुछ देना है, बल्कि लेना तो है, वोट लेना है, देना कुछ नहीं है। जब सरकार आएगी तब सोचेंगे। तो ढाई सौ रुपए देकर एक हजार रुपए दस सितंबर को देने का झूठ बोला है मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने मध्य प्रदेश की महिलाओं से, और यह झूठ सब सील ठप्पे के साथ है, पकड़ा गया है।
दूसरी तरफ मुंबई में बैठक हुई, इंडिया गठबंधन की बैठक से पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें उद्धव ठाकरे थे, उसमें शरद पवार थे और दोनों ने जमकर चुटकी ली है। पहली बार पिछले कुछ महीनों में जब से एनसीपी टूटी है, शरद पवार इतने तल्ख तेवर के साथ सामने आए हैं। उन्होंने साफ-साफ कहा कि हम ऐसे ही चुनाव में साथ नहीं उतर रहे हैं, हम देश को परिवर्तन का विकल्प देने जा रहे हैं, हम नीतियों और कार्यक्रमों के साथ आगे आ रहे हैं, हम जनता को एक बेहतर विकल्प का रास्ता देंगे और उसके सामने चयन का विकल्प होगा। दूसरी तरफ उद्धव ठाकरे ने बहुत जोरदार चुटकी ली है। वो तो आपको पता ही होगा, 200 रुपए सिलेंडर की कीमत कम की है नरेंद्र मोदी सरकार ने। इस पर उद्धव ठाकरे ने चुटकी ली है। चुटकी क्या ली है? उन्होंने ये कहा कि अरे छोड़िए, सिलेंडर अभी सस्ता नहीं करेंगे, अभी तो ये फ्री भी करेंगे, देखते जाइए। ये इनकी हालत हो गई है, ये सरकार खुद ही गैस पर चल रही है। उद्धव ठाकरे की अपनी शैली है तंज करने की, तो उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी की सरकार गैस पर है और वो गैस की कीमत कम कर रही है, वो कीमत कम छोड़ दीजिए, अभी वो सिलेंडर फ्री करना पड़ेगा। इतनी उनकी हालत खराब है। नाना पटोले, महाराष्ट्र के कांग्रेस के बड़े नेता, उन्होंने कहा कि भाजपा दरअसल भ्रम में है, वो घबराई हुई है। उस भ्रम के टूटने के बाद से उसको लगता था कि नरेंद्र मोदी जादूगर हैं जो आएंगे, छड़ी घुमाएंगे और जनता उनकी तरफ मुड़ जाएगी, लेकिन अब जनता के मन में भ्रम टूट चुका है। और उन्होंने आंकड़ों के साथ कहा कि पिछले चुनाव में 23 करोड़ वोट गठबंधन के लोगों को मिले थे, इंडिया गठबंधन के लोगों को, और 22 करोड़ वोट जो है वो एनडीए को मिले थे। लेकिन एनडीए कम वोट पाने के बावजूद इसलिए जीत गया क्योंकि विपक्षी गठबंधन जो है वो बिखरा हुआ था, तो अलग-अलग तो वोट मिले लेकिन जीत के आंकड़े में नहीं बदल पाया। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने जा रहा है और ये 23 करोड़ का वोट जो पिछली बार विपक्ष के नेताओं को मिला था उसमें इस बार इजाफा होने जा रहा है। कांग्रेस के नेता ने कहा, नाना पटोले ने कहा बल्कि, कि हमारे 11 मुख्यमंत्री हैं, गठबंधन के 11 मुख्यमंत्री हैं। दूसरी तरफ जो एनडीए है उसमें सिर्फ भाजपा, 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 भाजपा है, भाजपा के अलावा एनडीए में कुछ है नहीं। तो उस गठबंधन के नेताओं के सामने जो सबसे बड़ा संकट है वो स्वाभिमान बचाने का संकट है, क्योंकि आप अपने राज्य में चाहे जितने बड़े दल हों, चाहे जितने बड़े नेता हों अपने इलाके में, लेकिन माला तो आपको नरेंद्र मोदी को ही पहनाना पड़ेगा। और अगर आप नरेंद्र मोदी को माला पहनाने को तैयार हैं, उनकी पालकी उठाने को तैयार हैं, राजा की तरह उनको ढोने को तैयार हैं, फिर तो सब ठीक ठाक है, आप आराम से जाइए और उनके साथ काम करिए। लेकिन जनता के सामने हमारे पास विकल्प है और जनता इस पर विचार करेगी। इस बीच इंडिया गठबंधन के लगभग सारे नेता मुंबई पहुंचने शुरू हो चुके हैं। लालू यादव के बेटे तेजस्वी यादव पहुंच चुके हैं, खुद लालू यादव भी मुंबई पहुंचे। ये जो बड़ी खबर है वो ये कि तेजस्वी यादव के साथ लालू यादव भी पहुंचे हैं। आपको पता ही है कि लालू यादव इंडिया गठबंधन के सबसे शुरुआती सूत्रधारों में से हैं। उन्होंने ही नीतीश कुमार को एक बड़ी अगुवाई के लिए तैयार किया कि आप मोर्चा संभालिए और सबको एकजुट करिए। और नीतीश कुमार ने दो दिन पहले यह भी कह दिया कि पद में मेरी कोई दिलचस्पी नहीं है, हमारी अगर कोई सामूहिक दिलचस्पी है तो वो नरेंद्र मोदी की सत्ता को उखाड़ फेंकने में है और हम इसके लिए जो भी जिम्मेदारी मिलेगी, जो भी कर्तव्य हमारे सामने आएगा, हम उसका निर्वाह करेंगे। लेकिन जो संकट है वो ये है कि 10 राज्यों में अकेले भाजपा की सरकार है और 4 राज्यों में अकेले कांग्रेस की सरकार है। तो ये चुनौती इंडिया गठबंधन के सामने है और इस पर क्या विकल्प बनता है। मध्य प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं, छत्तीसगढ़ में चुनाव होने वाले हैं, राजस्थान में चुनाव होने वाले, तेलंगाना में चुनाव होने वाले, मिजोरम में चुनाव होने वाले हैं। तो इन राज्यों में चुनाव से पहले क्या रणनीति बनती है, इस पर सबकी नजर है। लेकिन जिस तरीके से नरेंद्र मोदी की सरकार घबराई हुई नजर आ रही है और जैसे ये खबरें आ रही हैं कि समय से पहले चुनाव करवाए जा सकते हैं, हालांकि अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने भी समय से पहले चुनाव करवाया था, शाइनिंग इंडिया कैंपेन चलाया गया था कि भारत चमक रहा है, और इसके बाद वाजपेयी जो कि भारतीय जनता पार्टी के इतिहास में असंदिग्ध तौर पर सबसे बड़े नेता रहे, उनकी सरकार एकदम ताश के पत्ते की तरह धराशायी हो गई थी। सोनिया गांधी कांग्रेस के नेतृत्व में जो है यूपीए को सत्ता तक ले आई थी और उसके बाद मनमोहन सिंह 10 साल तक प्रधानमंत्री बने रहे। तो ये जो आंकड़ा है वो 2024 से पहले कैसे इंडिया गठबंधन उसका इस्तेमाल करेगा और कैसे एनडीए इसका इस्तेमाल करेगा, इस सवाल पर मुंबई में जमकर चर्चा होने वाली है। लेकिन जिस तरीके से सिलेंडर की कीमत कम की गई है, जिस तरीके से कर्नाटक के बाद मध्य प्रदेश में ऐलान करना पड़ा है 2000 रुपए बहनों को देने के मुकाबले साढ़े बारह सौ रुपए, वो भी अक्टूबर में देने का जो झूठ बोला है शिवराज सिंह चौहान ने, क्योंकि पहले वो 10 सितंबर बोलते हैं और उसके बाद वो पर्चा निकालते हैं अक्टूबर में देने का, और पता नहीं अक्टूबर में क्या होगा, चुनाव हो रहे होंगे। तो इस तरीके से जो घबराहट दिखती है वो बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ती चली जा रही है। ऐसा लग रहा है जैसे आत्मविश्वास कहीं से ढीला पड़ रहा है, कमजोर पड़ रहा है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि जो दिखाई दे रहा है या जो सुनाई दे रहा है उससे अलग धरातल पर कोई अलग तस्वीर भी बन रही हो। लेकिन यह बात सच है कि मुंबई में इंडिया गठबंधन की तीसरी बैठक से पहले नरेंद्र मोदी की सरकार में, भारतीय जनता पार्टी में, एनडीए में सुगबुगाहट बहुत ज्यादा तेज है। अब जो भी सामने आएगा वो इंडिया गठबंधन की बैठक के बाद सामने आएगा और सबसे ज्यादा अगर इंडिया गठबंधन के फैसलों पर किसको संयोजक बनाया जाता है, किसको प्रचार प्रमुख बनाया जाता है, किसको कार्यालय प्रभारी बनाया जाता है और किन लोगों को क्या-क्या पद दिए जाते हैं, इस पर जनता से ज्यादा, खुद इंडिया गठबंधन के नेताओं से ज्यादा अगर किसी की सबसे पैनी नजर है, अगर किसी को सबसे ज्यादा इंतजार है तो वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, भारतीय जनता पार्टी है और राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी एनडीए है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।